इस चौपाई में एक एक शब्द ऐसे हैं जिसे आप समझने की कोशिश करेंगे तो गुरुदेव के बारे में आप जान पाएंगे। समतारस को पीने वाले, तामसता का ना स्थान, करुणा जिसके भरी हृदय में, कसाय लेस का रंच न पान। ऐसे गुरुवर विमल सिंधु जी जन जन का करते थे कल्याण। उस गुरुवर के श्री चरणों में सत सत बार विनम्र प्रणाम। बोलिए आचार्य गुरुदेव विमल सागर जी महाराज की जय। बंधु, वैसे तो हमारा परिदेव परिवार गुरुदेव की सेवा में, भक्ति में सालों से लगा हुआ है। गुरुदेव के पास हमारा आना जाना सन 1974 से है, जब उन्होंने चातुर्मास सम्मेद शिखर में किया था। तब हम गुरुदेव को इतना नहीं जानते थे। मेरी माँ सीतारा देवी, वो उनकी भक्त थी, वो हर रविवार को जाया करती थी और हम भी उनके साथ चले जाते थे, खेलते थे, कूदते थे और लास्ट में रात संध्या के समय बाबा की आरती करके हम घर वापस लौट जाते थे। यही सिलसिला चलता रहता था। इसके बाद 1975 में गुरुदेव का विहार हुआ खंडगिरी उदयगिरी के लिए। वो धनबाद होकर के गए, हमारे घर रुके। उन्होंने कहा हमारी माँ से, बेटा तुम्हारे घर में चैतालय नहीं है। उन्होंने घर में चैतालय बनवाया और वहाँ पर मूर्ति विराजमान करा दी। तब से आज तक हमारे घर में भगवान का चैतालय है और हम लोग रोज़ अभिषेक करते हैं। गुरुदेव ने हमें बहुत कुछ दिया है और अगर बताऊं तो पूरा दिन भी कम होगा, लेकिन फिर भी कुछ खास बातें मैं बताना चाहूँगा जो गुरुदेव के साथ रह कर के मुझे जानने को मिली। दोबारा गुरुदेव से परिचय सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ। बानवे में जब उस समय शिखर की ओर प्रस्थान कर रहे थे, मेरे पिता शांति प्रकाश जी वो सोना गिर गए थे और उन्होंने गुरुदेव से कहा था, हे भगवान आप सम्मेद शिखर पधारिए। तो गुरुदेव ने कहा कि मैं आऊँगा बेटा, आप क्या करोगे, क्या क्या व्यवस्था करोगे हमारी? तो पिताजी ने कहा था कि गुरुदेव आप जैसे ही उस समय बिहार था, बिहार झारखंड अलग नहीं था, आप बिहार में प्रवेश करेंगे उस समय में मैं अपने एक लड़के को भेज दूंगा और सारी व्यवस्था वो पूरे बिहार की सम्मेद शिखर तक देख करके आपको लेके आएगा।
जब महाराज बनारस पहुँचे तो पिताजी ने मुझे कहा, बेटा जाओ, गुरुदेव को हमने कहा हुआ है और उनको लेके आना है। पुनः मैं पहुँचा, गुरुदेव के पास पहुँचा और मैं, मैंने गुरुदेव को बताया कि पिताजी ने भेजा है, ऐसा ऐसा उन्होंने आपको वचन दिया था। तब दोबारा गुरुदेव से परिचय हुआ। इस बीच तो मैंने कई जगह दर्शन किए, लेकिन मात्र दर्शन किए लोहारिया में, सोनागिर में, जयपुर में इत्यादि जगहों पर। लेकिन दोबारा जब बिहार में वो प्रवेश कर गए थे बनारस के बाद, तब गुरुदेव ने कहा, बेटा तू बहुत सही समय पे आया है, मेरी सारी व्यवस्था है, बस मुझे एक व्यक्ति की ज़रूरत है जो सारे काफिले को लेकर के वहाँ तक चले। तब गुरुदेव ने मेरा परिचय श्री आर के जैन साहब से करवाया और उसके बाद से उनकी समाधि तक मैं लगभग 700 दिन के प्रवास में, 700 दिन का प्रवास उनके रहा, मई 20 से लेकर के लगभग और 29 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे, मई बीस उन्नीस सौ बानवे से 29 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे तक लगभग सात सौ साढ़े सात सौ दिन में मैं डेढ़ सौ दो सौ दिन उनके पास रहा और करीब से उनसे मिलने का, उन्हें देखने का, उन्हें समझने का मौका मिला। उनके जो भाव होते थे वो बहुत ही करुणा भाव थे, समता भाव थे। छोटे बड़े किसी के प्रति कोई तरह का फ़र्क नहीं होता था। वैसे उनके पास हर रोज़ घंटे भर लाइन लगा करके लोग पूछने वाले आते थे, लेकिन बिहार के समय रास्ते में गरीब अमीर कोई भी आ जाता, कोई गांव वाला आ जाता तो भी उसको वो उपचार बताया करते थे। हम ऐसा कहा करते थे कि गुरुदेव का 1 से 2 बजे तक सैटेलाइट एंटीना शुरू हो जाता है, आपको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ जो भी आता था उसका गुरुदेव उपचार किया करते थे। कैसा भी उपचार होता था उसके अनुकूल बता करके, चाहे वो जैन हो चाहे अजैन हो, उसी के अनुकूल उसकी, उसका उपाय करते थे, उसकी समस्या का समाधान कर दिया करते थे। ऐसे गुरुदेव विमल सागर जी का रहने का साथ जो हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ, उनके बारे में हम 25वीं पुण्यतिथि पे ये कहना चाहेंगे कि आज तक उन्होंने जितने भी कार्य किए, जितने भी बड़े-बड़े कार्य किए, उसके लिए उनके गुरु आचार्य महावीर कीर्ति महाराज कहा करते थे कि ऐसे शुभ मुहूर्त में विमल सागर की मैंने दीक्षा दी है कि वो बड़े से बड़ा काम करेगा और उसका कोई विरोध करने वाला नहीं होगा। यह हमने साक्षात देखा भी। जो गुरुदेव विमल सागर महाराज के लिए महावीर कीर्ति महाराज ने लिखा था, वो हमने साक्षात पाया कि उन्होंने जो भी रचनाएं करी, जो भी निर्माण कराए, जो भी कार्य कराए, वो अद्भुत थे और उस समय के लिए वो अकेले पहले कार्य थे। जैसे समोसरण का पूरा कराना, तीस चौबीसी का निर्माण कराना, चौबीसी बनवाना अन्य जितने भी कार्य थे, ये सभी कार्य उन्होंने प्रथम बार देश में कराए थे। समोसरण की रचना नहीं थी, वो कराया। तीस चौबीस के मंदिर नहीं थे, वो करवाए। उसके बाद तो और भी कई कार्य कराए और उसके बाद उस तरह के कार्य देश में कई क्षेत्रों में हुए। लेकिन जब उन्होंने कराया था, वो अपने आप में पहली बार कराया था। उसकी आवश्यकता थी। लोग उसे देख के समझ पाते थे कि ये तीस चौबीसी क्या होती है, समोसरण क्या होते हैं। हमने किताबों में पढ़ा है, लेकिन वहाँ पर साक्षात देख के समझने का मौका मिलता था। आचार्य गुरुदेव के देव के साथ दो साल कैसे निकले, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का भी दिन आया जब उनका आखिरी दिन था। वो समय भी हमने देखा जब उन्होंने आखिरी सांस ली और उनके बाएं पैर का अंगूठा मेरे हाथ में था। चार बज के सत्ताईस मिनट पर शाम को उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के दिन गुरुदेव ने होम कहते हुए अपनी आखिरी सांस को छोड़ा था। वो दृश्य भी आज तक हमारे दिमाग में है। और फिर वह स्थान जहाँ पन्नालाल जी ने कहा कि गुरुदेव कहा करते थे कि यहाँ मेरी समाधि बनेगी तो कैसा होगा। वो बिल्कुल छोटी सी जगह, जंगल सा वो मंजर था जहाँ हमने उस जगह को देखा सबने जा कर के और वहाँ पाया कि कैसे समाधि बनेगी। लेकिन उनका पुण्य ही ऐसा था कि चमत्कारी तरीके से वहाँ पूरी जगह निकल गई। महाराज जी की समाधि वहाँ संपन्न कराई गई, वहाँ जो अंत्येष्टि की गई और आज विशाल मंदिर बना है। वो भी अपने आप में अद्भुत है। ऐसा समाधि मंदिर आज तक भारत में किसी का अभी तक तो नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड बनते हैं टूटने के लिए। आगे कुछ बनेगा, कुछ टूटेगा, वो एक अलग बात होगी, लेकिन उनके हर कार्य अद्भुत हुआ करते थे और अपने आप में निराले हुआ करते थे। सन चौरानवे से लेकर के आज 2019 में उनकी 25वीं पुण्यतिथि मनी और उसी समय से एक विमल परिवार का गठन हुआ। बाबा की समाधि के बाद जो परिवार जुड़ता हुआ हमें दिखा, जो लोग हर बार जयंती में आया करते थे, महाराज की पुण्यतिथि में लाखों लोग उमड़े थे, उनमें जो गुरुदेव के साथ लगे रहे उनको लेकर के एक परिवार का निर्माण किया। हालांकि उनके लाखों भक्त हैं, लाखों भक्त थे, करोड़ों भक्त थे और आज भी उनको अपने अपने स्थान पे ऐसी भक्ति से पूजते हैं, शायद हम उनको नहीं जानते और वो हमें भी नहीं जानते। लेकिन ये कहना गलत होगा कि जो विमल परिवार में आज जुड़े हुए हैं वही बाबा के भक्त हैं। बाबा के लाखों करोड़ों भक्त थे और आज भी हैं। और कुछ ऐसे भक्त भी मैंने देखा है इन दिनों जुड़े हैं जिन्होंने बाबा को देखा नहीं था, गुरुदेव को देखा नहीं था, उनकी समाधि पे आकर के उनका ऐसा हृदय परिवर्तन हुआ, ऐसा जुड़ाव हुआ, ऐसा लगता है कि आज वो सबसे गुरुदेव के करीब भक्त हैं। इतनी तन मन भक्ति से झूमते नाचते बाबा का हर वर्ष पुण्यतिथि स्मृति दिवस उनतीस दिसंबर को मनाते हैं। मैं आप सभी से आह्वान करूंगा, जो भक्तगण जो आज हमारे परिवार में, गुरुदेव के परिवार में जुड़े नहीं हैं, वो जुड़ें और 29 दिसंबर में आकर के अपनी उपस्थिति दर्ज करा करके हमें भी अपने खुद को हमें जानने का मौका दें। हम बहुत खुश होंगे कि आप भी बाबा के भक्त हैं और आप भी यहाँ आए, हमसे जुड़े, बाबा से जुड़े। बाबा से जुड़ने का तो आप जुड़े ही हुए हैं, लेकिन हमसे आप जुड़ोगे तो हमें और ज़्यादा खुशी होगी। बंधुओं, <clears throat> ये बाबा का ही चमत्कार है, परिणाम है कि आज सैकड़ों लोग एक साथ जुड़े हुए हैं, एक परिवार की तरह रहते हैं। आज 25 साल से बाबा की पुण्यतिथि मना रहे हैं। इस वर्ष, गत वर्ष, गत वर्ष 29 दिसंबर को बाबा की सभी ने मिलकर के 25वीं पुण्यतिथि ऊर्ध्वारोहण महोत्सव के रूप में मनाई और वो भी एक अद्भुत हुई। जैसी कल्पना, जैसा सपना हमारे अध्यक्ष जो हुआ करते हुआ करते हैं और जो आज 25 साल से हमारी समिति के अध्यक्ष हैं श्री आर के जैन साहब ने देखा था, वह कार्य श्री शिखर चंद जी पहाड़िया की अध्यक्षता में पूरा कराया और उन्होंने कहा था कि हेलीकॉप्टर से मैं वर्षा करवाना चाहता हूँ, वो भी पूर्ण हुआ। चौबीसों टोक सम्मेद शिखर की चौबीसों टोक पर पुष्पवृष्टि कराना चाहता हूँ, वो भी पूर्ण हुआ। एक साथ अभिषेक एक ही समय में हो, ऐसी उनकी भावना थी, वो भी पूर्ण हुआ। और इसके अलावा बोनस जो मिला वो आचार्य विराज सागर महाराज जी का सानिध्य मिला। सम्मेद शिखर पर्वत पर झंडारोहण उनके सानिध्य में हुआ और तीन दिवसीय कार्य सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, तीन दिवसीय ऊर्ध्वारोहण कार्यक्रम अट्ठाईस उनतीस और तीस को धूमधाम से मनाया गया। अट्ठाईस तारीख को नीचे शुरुआत झंडारोहण से हुई, उनतीस तारीख को आचार्य गुरुदेव की पंचामृत अभिषेक जल आदि से अभिषेक हुआ और तीस तारीख को प्रातःकाल से ही ऊपर लोग पहाड़ पर वंदना को जाने शुरू हो गए। ग्यारह बजे का समय एक साथ एक समय पर मुकर्रर किया गया था अभिषेक करने का। पंडित धर्मचंद जी शास्त्री ने वहाँ पर पहुँच करके गौतम स्वामी टोक पर झंडारोहण कराया। आचार्य विराग सागर महाराज जी का पूरा संघ वहाँ विराजमान का, उनके सानिध्य में उनके आशीर्वाद से झंडारोहण पूर्ण हुआ और उसके बाद गाजे बाजे के साथ एक साथ एक ही समय पर अभिषेक हुआ, जो कि अपने आप में अद्भुत था। मैं नहीं समझता कि आज तक मेरी, मैं धनबाद में रहता हूँ, पास ही में रहता हूँ, वहाँ से पचहत्तर किलोमीटर सम्मेद शिखर से है। मैंने अपने जीवन की याद में कभी भी ऐसा अभिषेक होते नहीं देखा कि चौबीस टोक पे एक साथ मुनि महाराजों के, हर साधु, दो साधुओं के सानिध्य में एक समय पर चौबीस टोक का अभिषेक हुआ हो। वह दृश्य देखने जैसा था। जब झंडारोहण हो रहा था, मेरा भी सौभाग्य था, मैं भी वहाँ उपस्थित था। चूड़ीवाल जी ने झंडारोहण किया था, आसाम वालों ने। उन, उन, उन उस कार्यक्रम में मैं भी उपस्थित रहा और ऐसा लग रहा था स्वर्ग तो हमने देखा नहीं, लेकिन इतने बड़े साधु संघ के बीच में वह स्वर्ग जैसी ही कल्पना लग रही थी। मुझे लगा मैं स्वर्ग में बैठा हूँ, स्वर्ग में झंडारोहण हो रहा है और उसके बाद चौबीसों टोंक का अभिषेक होगा। चौबीसों टोक का अभिषेक होता रहा है। ये सभी कार्यक्रम संपन्न हुए और सम्मेद शिखर के इतिहास में पहली बार हेलीकॉप्टर द्वारा पुष्पवृष्टि भी की गई। सैकड़ों लोगों ने हेलीकॉप्टर में बैठ करके जो हेलीपैड ऊपर बना है, पहली बार उसका इस्तेमाल हुआ। नीचे हेलीपैड से हेलीकॉप्टर भट्टारक, चार भट्टारकों को लेके सबसे पहले उड़ा, तीन प्रदक्षिणा दी गई, खूब मनोमन टनोटन पुष्प की वृष्टि की गई, सैकड़ों यात्रियों ने आनंद लिया और ये भी एक अद्भुत कार्य संपन्न हुआ। बंधुओं, ऐसे तो गुरुदेव की कई कई इंस्टेंस हमारे दिमाग में हैं, जितने बताएं जित थोड़ा समय कम पड़ जाएगा। कितना समय है मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैं अपनी और बात बताना एक दो ज़रूरी समझूंगा कि बाबा के आशीर्वाद से आज हम जो हमने पाया है, लोग कहते हैं क्या पाया क्या खोया, लेकिन हमने जो पाया है वो हम ही जानते हैं, उसकी अनुभूति करते हैं। आज जो प्रेम, जो संगठन पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण का हमें मिला है, वह कितने भी रुपए दे करके मिलाना, कितने भी खर्च करके मिलना बड़ा असंभव होता है। जो हमें आज प्रेम मिला है उसके लिए मैं बाबा के और हम पूरा परिवार जो बाबा की भक्ति में है और 29 दिसंबर का जो हम लोग कार्यक्रम का इंतज़ार करते हैं और उत्सव की तरह मनाते हैं, इन सभी के लिए बाबा को सत सत नमन करूंगा और सभी जो आने वाले लोग हैं उनसे पुनः आह्वान करूंगा कि जो 29 दिसंबर को आते हैं और जो नहीं आते हैं वो भी आएँ, परिवार से जुड़ें और सानंद कार्य को इसी तरह से माला को चलाते रहें। बोले आचार्य गुरु विमल सागर जी महाराज की जय।
पूज्य आचार्य विमल सागर जी महाराज की जय। परम पूज्य आचार्य श्री विमल सागर जी महाराज के पच्चीसवीं रजत ऊर्ध्वारोहण महोत्सव में आप सभी का सहयोग अनुकरणीय रहा है। मेरा ये सौभाग्य था कि मुझे इस महोत्सव में अध्यक्षता करने का अवसर प्राप्त हुआ। इस महोत्सव को सफल बनाने के लिए श्रीमान सचिन जैन, श्रीमान संजय जैन बोरा, श्रीमान लाजपत जी जैन, श्रीमान ज्ञानचंद जी जैन, श्रीमान मनोज जी जैन आदि गुरुभक्त परिवार के सैकड़ों लोगों ने अपना मूल्य योगदान दिया। वही इसी महोत्सव को सफल बनाने में बीपीबी मीडिया ग्रुप आगरा का योगदान अतुल्य है। बीपीबी मीडिया टीम ने पूरे भारतवर्ष में विराजित सैकड़ों संतों की विनयांजलि को एकत्रित किया, एकत्रित करके उसे जन जन प्रसारित किया। कार्यक्रम का सुव्यवस्थित मैनेजमेंट का बीपीबी मीडिया टीम ने इस महोत्सव को नई ऊंचाइयों की नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। वहीं वहीं पारस चैनल एवं जिनवाणी चैनल इस महोत्सव को प्रसारण कर जन जन का विमल सागर जी महाराज के संदेशों को पहुंचाया। बीच मंत्री कोटि के माननीय श्री अध्यक्ष अध्यक्ष श्रीमान अजय बाबू व सब शाश्वत ट्रस्ट के महामंत्री श्रीमान राजकुमार जी का योगदान अभिनंदन है, अभिनंदन अभिनंदनीय है। मैं इस मैं हम सदैव इसके ऋणी रहेंगे। मान्यवर मंडलायुक्त एवं प्रशासनिक अधिकारी व वनाधिकारी का भी योगदान भी सराहनीय रहा। मैं सभी आचार्य व मुनि मुनियों व आरिका माता जी सभी भट्टारी जी स्वामी जी का सभी छुलक छुलकानी जी का एवं ब्रह्मचारी जी एवं ब्रह्मचारी जी का के चरणों में कोटि कोटि में नमन करता हूँ। एवं खास बात यह है कि इसमें श्रीमान आर के जैन साहब का पूरा योगदान रहा। उनका उनके सानिध्य में उनके सहयोग से इस, इस कार्यक्रम को हम इस ऊंचाई तक पहुंचा सके और सफल हुए। जय जिनेन्द्र।
कोसमा वाले मेरे गुरुवर,
कोसमा वाले मेरे गुरुवर।
तप और त्याग संयम की मिसाल, विमल है नाम बड़ा। कोसमा वाले मेरे गुरुवर, तप और त्याग संयम की मिसाल, विमल है नाम बड़ा। कोसमा वाले
कोसमा वाले।
मात कटोरी पिता बिहारी के लाल नेमी चंद, पढ़ लिख करके डिग्री लेकर किया था अध्यापन।
मात कटोरी पिता बिहारी के लाल नेमी चंद, पढ़ लिख करके डिग्री लेकर किया था अध्यापन।
महावीर कीर्ति गुरु से ले दीक्षा, महावीर कीर्ति गुरु से ले दीक्षा, किया खुद को उनके हवाले। ओस मवाले मेरे गुरुवर, तप और त्याग संयम की मिसाल, विमल है नाम बड़ा। ओस मवाले।